हेलो एवरीवन वैसे आज के टाइम पे किसी के लिए खाने का पैसा हो या ना हो लेकिन मुबाइल अच्छिज आपको सबके फन में देखने को मिल जाता है तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने आपके लिए इस वीडियो लाया हूँ जापवर्स आप खुद का रिचार् को और करें उसका में दिखाने ल финale के लीजाया लेकिन उससे से पहले में लोजीकक बात करते जब हम कोई जात करते तो और एंटावी को मद्स का प्रवाइड करता है्यां थैसा क्यों नहीं करता हैं धृसे India कow total days होते हैं 336 days लेकिन actuals में days कितने होते हैं 1 year में actuals में day 365 days होते हैं अगर हम recharge day minus actual days करें तो 29 days extra निकल के आते हैं जहां पर आपको yearly 12th recharge नहीं बलकि 13th recharge करने पड़ते हैं तो बड़ी-बड़ी कमपनिया इसी marketing स्टेटिजिक का यूज करके अपना business run करते हैं लेकिन हमें 11% का profit कैसे होगा तो गाइस एकदम simple है जब आप 28 days का recharge करवाते हो 199 का तब आपको yearly total cost होता है 2388 rupees दैन वहीं अगर आप जियो का दूसरा plan लेते हैं जो कि यह 2121 जहां पर आपको 336 days का ही recharge मिलता है लेकिन यहां पर आपका 267 rupees का profit book हो जाता है कैसे तो देखिए अगर आप 199 का recharge करते हैं तो आपको total cost लगा 2388 rupees वहीं अगर आपने one year का एकली बार बड़ा plan कर लिया तो आपको total cost लगा 2121 rupees मतलब 2388 minus 2121 267 profit आपको यहां पर देखने को मिल जाता है मतलब 11% का profit आपको समझ में ने आया तो चलिए एक simple से समझते हैं अगर आप ऐसा सोचते हैं कि मैं companies को एक साथ पैसा न देख करके हर मंच छोड़ा चोड़ा प्लान करूंगा और बाकी का 11% का profit आप बुक कर सकते हो खाली एक रिचास की प्लान से अगर आप 199 का रिचास करवाते हो तो आप यह के एंडिंग में 267 रुपिस आपको एक्स्ट्रा देना परता मिल जाएगा तो आप जब भी कोई रिचास करें तो बड़ा प्लान लेकर करें चोटी चोटी बाते को ध्यान में रखा जाए तो हम एक बड़ी अमाउंट तक पहुर सकते हैं तो इसी के साथ हम वीडियो को एंडिंग करते हैं और आपको वीडियो कैसा लगा प्रिज आप इसल motivating मिल आते हैं यहान हो एंड करना ट्रीब कर पहित हैं यहिंख भीडियो के स्यां मेंगियो को सकते हैं